दुनिया भर में कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी दहशत का माहौल बना हुआ है। दरअसल भारत में अब तक 130 से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं। वहीं पूरे दुनिया में अब तक कोरोना से 7000 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। इसी वजह से दुनिया भर की अर्थव्यवस्था को तगड़ा झटका लगा है। बॉलीवुड को भी इस वायरस से काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है। वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वायरस के चलते इंडस्ट्री को सैकड़ों करोड़ का नुकसान होगा। कुछ ही समय पहले देश की राज्य सरकार ने सिनेमा घरों को बंद करने की घोषणा की है। अब तक 3500 से ज़्यादा स्क्रीनों को बंद कर दिया गया है। हिंदी फिल्मों के प्रमुख बेल्ट मुंबई, दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, पंजाब और बिहार में थिएटर्स बंद हैं। वहीं कई फिल्मों की रिलीज डेट टाल दी गई है। बागी और अंग्रेजी मीडियम जैसी बड़ी फिल्मों को सिनेमा घरों के बंद होने के बाद काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है। वहीं बिग बजट फिल्म सूर्यवंशी की रिलीज डेट को भी बदल दिया गया है। कई फिल्म बॉडीज़ ने सभी तरह की फिल्में और टीवी शोज़ की शूटिंग कुछ समय के लिए बंद कर दी है। मेकर्स के अलावा सिनेमाघर मालिकों को काफ़ी नुकसान हो रहा है। ट्रेड एनालिस्ट तरण आदर्श ने कहा कि चूंकि प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन और एग्जीबिशन को पूरी तरह बंद कर दिया गया है, ऐसे में इंडस्ट्री का नुकसान कई गुना बढ़ने के चांस है। तरण आदर्श ने कहा कि मुझे लगता है कि चीज़ों को सामान्य होने में वक्त लगेगा और आने वाले महीनों में दर्शकों का थिएटर्स की ओर वापस लौटना भी आसान नहीं होगा, क्योंकि हर कोई अभी काफ़ी डर और पैनिक के साए में है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.